आपको खोशाम देए आज जो दो आहम मोदवात हैं वो दोनों ही जी एच क्रूव से मुतलिक हैं एक तो नए जी एच क्रूव से मुतलिक है कि वहाँ पर जो सीडिये की तकरीवन डेर खरब रुबे की कमर्शिल लैंड थी उसको ग्रीन बर्ट में तब्दील कर दिया गया है और वो अमलन जो है वो अफवाज पाकिस्तान के हवाले कर दी गई है दिफाई मकासित के लिए और जो दूसरी खबर थी वो ये कि इमरान ख की थी और ये जो नेरा जी एच्कु है इसकी कमर्शिल लैंड जो है इसका क्या जो है वो तफसीलात है यह आप से शेयर करेंगे लेकिन अगर आपने चैनल रिपोर्डिंगे तो चैनल दूर सब्सक्राइब कीगे ना सबसे पहले बात करते हैं जो निया जी एच्कु है जि जो है जी एच्कु यहां पर जो है शिफ्ट होना था और यहां पर यह जो काफी बड़ी जो जगा है जो यह अगर आप देखें तो ई-7 के बाद जो है ई-8, ई-9 और ई-10 यह तीनों पाकिस्तान की जो मुसल्ला अफवाज है यानि के एक जो है वो एर फोर्स के पास है फि जो जो नेवी और एर फोर्स है उनों तो शुरू से ही जहां पर उनके जो है वो हैड आफिसे जो है यहां पर बनाये गए थे जो आर्मी का जो हैड़ कोटर था वो जी एच्वी जो है रावल पिंडी में था और यह ख्याल किया चाहा था कि शायद जो मुजूता जी एच् लेकिन ऐसा नहीं हुआ यहां पर लेकिन डिफेंस कॉम्पेक्स जो है इसको बना दिया गया है यहां पर देखते ही देखते अंदर फ्लैट्स सरकारी दिफासर जो हैं बन गए हैं कुछ यहांपर कमर्शल जो आर्मी की वंचर जैनि के जो सी इस्टी होती है वो भी वहां पर बन चुकी है और यह जो आप से मैं बात करूँ यह जर इसलामबाद में आपने एक ख्याबाने एक्माल है जिसको रोग बास रोग मारगला रोड भी कहते हैं यह आगे जाकर मारगला रोड के साथ मिलती है तो यह जो ए एट और ए नाइन जो है वहाँ पर आर्मी के जो य पहले मारकी भी जो है वो बनाई गई थी वो फिर बाद में सुब्रीम कोर्ट में जब यह मामला टेक अप हुआ तो फिर खत्म कर दी गई तो यह जो है आगे चल रही थी एक किसम की एक कमर्शल पटी थी लेकिन जो मास्टर प्लान है सीडिये का उसमें जो हमारा एक यह मोड एक जो है यह राइट साइड बे मोड़ता है फिर जो उससे जब आगे जैए एक साइड पर जो है और दूसी साइड पर वहां पर रेजिजेंशल बिल्डिंग्स हैं वहां पर कमर्शल पॉपर्टीज हैं तो वह जो अगे जाता है और फिर आगे यह जब खियाबा जो है वहां पर प्लाजे बगरा बनने थे वहां पर आईरेस बिल्लिंग्स बगरा बननी थी और उसमें एक साइड जो है वो तो सीडिये के पास है और दूसी साइड भी वैसे सीडिये के पास है क्योंकि सीडिये जो है मालिक है इस्तानबाद की जो जितनी भी जमीन है उसक लेकिन वो चुके उनने अफ़ाज पाकिस्तान को अलाट कर दी ती डिफ़ाई मकासित के लिए तो जो सीडिये का क्लेम था वहाँ पर कमर्शल एरिया का तीन सो पच्छतर कनाल का वो सीडिये ने जो है वो गुटरा नहीं किया वहाँ पर सीडिये का ख्याल पके है हम मुनासे वक्त भी यह जगा जो है वो निलाम कर दे लिए तो अभी यह एक डिवलिप्मेंट हुई के जो अफ़ाज पाकिस्तान है जो डिफेंस कॉंप्लेक्स इस्तामबाद है वहाँ से जो है एक खत लिखा गया सीडिये को और साथ में वो जो वफाकी वजीर राखना है मुन से लक्वी वो सीडिये के इंचार्ज भी है इंचार्ज मिनिस्टर है उनको भी जो है यह द्रखास की गई कि जो इस वक सुरत हाल है तो यहां पर यह जो तजारती जो यह ल ग्र gemeente कर दिया गया बिर्मिन कंश सरे अमपर्ट कि जो जगा ती इस्टांबाध में झाल में नहीं को समय कि चंश स्बस्क कि इन से नहीं को होता है तो इसको अगर आपके अगुलेर्ट करें तीसो फच्छे तर रुपे तो वो पिर तकरीबएं डिर्ड दो खरब रुपे बनते हैं और एक ऐसे वक्त में पाकिस्तान जो है वो उसको माशी مشکلات, ती सीड़ी है जो है उसके इहाँ, मशाशी मुश्य मुश्चाइद ने इस अईसे वक्त में इस किसम का ये फैसला, कि ये कोई देर्ढ़ खरब रुबेगी जमीन जो है, इसको ग्रिन बेल्ट जो है जो है, जा उसको ग्रिन किल किला जब हलाइक अच्छे हो तो यह दोबारा जो है ये कमर्शल ऐरिया बन जा यहां पर जो है दोबारा जो है वो पजारती जो है बुगासित ile के लिए इसको इस्सावाल करना शूरू कर दिया जाय रुदध हैं और हकूमत जो है वो exactly the whole situation अफ़न्त हो jeśli आजेगी अज़ कि उनका ये जो उन्ने काल दी थी ये काल उनने दी थी का अगर अरेस्ट किया जाता है तो फिर अगर रेंजर्जर्स यहां फूज के कोई लोग करते है तो बजया है इसके, कि आप आगे पीछे के सामने अतजाज करें तुक्ह पोली स्टेशन के आगे जाएं। है वो आप इतजाज करें बजाए इसके कि आप आगे पीछे फिरते रहें लोगों को जो है वो आम लोग भी तंग हो आप जा के उदर दढ़ने देजें फैदाबाद में और बीच होग में बैठ जाए तो आप जो है वो इन जगों पर जाकर मुनासिब इतजाज करें पुरम पुरमन रहने की काल दीती थे कि बीच में कोई मिस्क्रींट जो है पुई जो ट्रबिंग मेकर वो आगे और उन्होंने आगे जो हमारे पुरमन जो इतजाज थे उसको एक वाइलेंट जो है पुरतश्दद इतजाज जो है उसमें सब्दील कर दिया और इम्राद खान उनक लेकिन ऐसी बात नहीं हो रही उनका यह कहाना था कि हमने जो है वो अदालत से अब रुजू करेंगे कि इसकी CCTV फूटिज जो है वो लाई जाए कि यह कोर कमांडर जो आउस में जो है उनको अदेंटिफाई किया जाए और बारहल यह उनको इनको बात की है उसमें भी एक व जाज की काल दे रहे होते हैं और सिंसी टीब जो है ओंधार की काल दे रही होते है तो फिर यह वहांपर उनके जाए ही होती है जो है उनको प्राफिकषइज जो है प्र में पैश की Donc ने seed praw ya actual जो है उन्होंने वो ट्वीट्स पढ़ी उन्हें का जी कि आप तो ये लोगों को जो है उन्होंने अगर चो उनको बेल तो दे दी किसाथ उनको ये बताया कि आपने ये जो लिखा है कि अब लोग बाहर लिख लें ये जहां यहां जाएं वहां जाएं ये करें वो करें तो आपने यह कैसे चुन कर लिया, कि यह सारे लोग, जिनको आप काल कर रहे हैं, यह बड़े अवनपसंद लोग होंगे, यह बड़े डिस्यम्टन लोग होंगे, यह आपके कहने पर आएंगे, अपना प्लेकाड उठाये होंगे, अपना इतजाज रिकार्ड कराएंगे और फिर घंटे जड़ बाचुप करके अपने घरों में चले जाएंगे ये जो लोग आये थे ये जिस तरह से भी आये थे ये एक मॉब में और एक political gathering में ये फर्क होता है कि जो मॉब होता है उसको हैडलेस होता है कोई हेड भी कर रहा हुता लेकिन जो सियासी जमातें जो है एक अपने workers को इकठा करती है call देती है तो ये उनकी responsibility होती है कि वो वहाँ पर law and order जो है maintain रखें वहाँ पर अगर कोई शख्स जो है वो discipline की खिलाव वर्जी कर रहा होता है तो ये सियासी क्यादत का काम होता है कि वो बाकी लोगों के जरीए उन लोगों को control करें अब ये तो इस तरह से तो नहीं है कि आप जो है वो आपने call दे भी और लोग आगए यहां पर और आपका ये ख्याल था कि वो चुप करके जहां यहां पर पुरमन है तजाज करेंगे और चले जाएंगे तो खान साहब ने जो आज बात की है मेरी जो नाकिस आए है उसके मताबब इसका इसके consequences जो है वो ये अगर CCTV footage एंड ना आई तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा खान साहब के लिए कि वो ये जो है इस जो वाइलेंस हुआ था जो कोर कमांडर हाउस में जी एच क्यों के बाहर वीगर आर्वी की दिशिवाद के बाहर तो उससे बरी उजमा हो सके इस हवाले से जो अपडेट होंगी आपको अपडेट करते रहेंगे अब तक के लिए पर हमार से तरहने का शुक्रिया अल्लाँ आपिस